नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैयालाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with KL sir में। दोस्तों, आज मैं फिर आपके सामने हाजिर हूं विसर्ग संधि के प्रश्नों को लेकर। दोस्तों, इस टेस्ट में 20 प्रश्न होंगे जो ldc पटवारी और रीट की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। ये टेस्ट बहुत ही खास होने वाला है, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को पूरा देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए और जाते-जाते आखिरी में कमेंट में ज़रूर बताकर जाना कि आपके कितने सही हुए और टेस्ट का लेवल कैसा था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रश्न नंबर एक है, धनुर्धर का sandhi viched होगा धन है प्लस उदर, धनु प्लस धर, धन प्लस अधर, धनुः प्लस धर। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, धनुः प्लस धर। दोस्तों, यहाँ पर जो विसर्ग है, धनु के पीछे विसर्ग है, इस विसर्ग का र हो जाता है और शब्द बनता है धनुर्धर। तो सही उत्तर है दोस्तों विकल्प नंबर चार, धनु प्लस धर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, तेजोमय शब्द का sandhi viched है तेजह प्लस मय, तेज प्लस मय, तेजो प्लस मय और तेज प्लस मय। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, तेजह प्लस मय। दोस्तों, तेजह प्लस मय जो है, इनका अगर संधि करेंगे तो विसर्ग की जगह ओ हो जाता है और ओ होने से यहाँ पर तेजोमय शब्द बनता है। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, तेजह प्लस मय। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, विसर्ग संधि युक्त शब्द है मनोनुकूल, अनुच्छेद, उज्ज्वल और जगदम्बा। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, मनोनुकूल। दोस्तों, मनोनुकूल का sandhi viched होगा मनः प्लस अनुकूल, मनः प्लस अनुकूल बनेगा और इसका मनोनुकूल बनता है। इसमें विसर्ग संधि होगी, जबकि अनुच्छेद, जगदम्बा और उज्ज्वल में व्यंजन संधि है। तो अपना उत्तर है विकल्प नंबर एक, मनोनुकूल। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, निर्जल शब्द का सही sandhi viched होगा निह प्लस जल, नी प्लस जल, निर्ज प्लस जल और निर प्लस जल। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, निह प्लस जल। दोस्तों, यहाँ पर निह प्लस जल को मिलाने से विसर्ग का र बनता है और र बनने से ये निर्जल बनेगा। यहाँ पर विसर्ग संधि होगी, तो विकल्प नंबर एक सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, निरुत्तर शब्द का सही sandhi viched है नी प्लस उत्तर, नीह प्लस उत्तर, निर प्लस उत्तर, निह प्लस उत्तर। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, निह प्लस उत्तर। दोस्तों, निह प्लस उत्तर को मिलाने से निरुत्तर बनेगा, जो विसर्ग है इस विसर्ग का दोस्तों बनेगा र, आधा र, और इसमें ऊ की मात्रा लग जाएगी, निरुत्तर शब्द बनेगा। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, निह प्लस उत्तर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, यशोगान का sandhi viched है यशः प्लस गान, यश प्लस गान, यशः प्लस गान और यशो प्लस गान। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, यशः प्लस गान। दोस्तों, यशः प्लस गान को मिलाने पर विसर्ग का ओ हो जाता है और इस प्रकार शब्द बनता है यशोगान। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, यशः प्लस गान। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात, दुर्नीति का सही sandhi viched है द प्लस उर्नीति, दुह प्लस नीति, दु प्लस नीति, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, दुह प्लस नीति। दोस्तों, दुह प्लस नीति का संधि करने पर विसर्ग का र हो जाता है, आधा र, और शब्द बनता है दुर्नीति। तो यहाँ पर विसर्ग संधि होगी। सही उत्तर विकल्प नंबर दो। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, निष्कपट शब्द का sandhi viched है निह प्लस कपट, निस प्लस कपट, नी प्लस कपट और निस प्लस कपट। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, निह प्लस कपट। दोस्तों, यहाँ पर निह प्लस कपट की संधि करने पर विसर्ग का श षटकोण वाला बन जाता है और शब्द बनता है निष्कपट। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, निह प्लस कपट। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, वयोवृद्ध का संधि विग्रह है वयाह प्लस वृद्ध, वयोह प्लस वृद्ध, वयः प्लस अवृद्ध और वयः प्लस वृद्ध। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, वयः प्लस वृद्ध। दोस्तों, यहाँ पर वयः प्लस वृद्ध की संधि करने पर विसर्ग का ओ हो जाएगा और शब्द बनेगा वयोवृद्ध। तो सही उत्तर विकल्प नंबर चार, वयः प्लस वृद्ध। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस।
अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर दस, यशोधरा शब्द का संधि विच्छेद है यश प्लस अधरा, यशः प्लस धरा, यश प्लस उधरा, यशो प्लस धरा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, यशः प्लस धरा। दोस्तों यशः प्लस धरा की संधि करने पर विसर्ग का ओ हो जाएगा और शब्द बनेगा यशोधरा। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, यशः प्लस धरा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, मनोयोग का सही sandhi viched है मनोह प्लस योग, मनः प्लस योग, मनः प्लस आयोग, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मनः प्लस योग। दोस्तों यहाँ पर भी मनः प्लस योग की संधि करने पर विसर्ग का ओ हो जाएगा और शब्द बनेगा मनोयोग। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मनः प्लस योग। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, मनोरम का sandhi viched है मन प्लस ओरम, मन प्लस रम, मनो प्लस रम और मनः प्लस रम। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, मनः प्लस रम। दोस्तों यहाँ पर भी मनः प्लस रम की संधि करने पर जो विसर्ग है इस विसर्ग का ओ हो जाएगा, विसर्ग का ओ हो जाएगा और शब्द बनेगा मनोरम। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, मनः प्लस रम। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, मनोनुकूल में संधि है गुण, विसर्ग, वृद्धि, अयादि। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, विसर्ग संधि। दोस्तों मनोनुकूल में विसर्ग संधि होगी तथा इसका विच्छेद होगा मनः प्लस अनुकूल। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, विसर्ग संधि का उदाहरण है युधिष्ठिर, सत्याग्रह, भयंकर, मनोयोग। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, मनोयोग। दोस्तों जो मनोयोग है इसका sandhi viched होगा, इसका sandhi viched होगा दोस्तों मनः प्लस योग और मनः प्लस योग, इसमें विसर्ग संधि होगी। तो सही उत्तर विकल्प नंबर चार, मनोयोग। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, विसर्ग संधि का उदाहरण है उद्धार, मनस्ताप, विस्मरण, प्रमाण। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मनस्ताप। दोस्तों, मनस्ताप का sandhi viched होगा मनः, मनः प्लस ताप, और इस प्रकार मनस्ताप शब्द बनता है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मनस्ताप। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, निम्न में से कौन सा उदाहरण विसर्ग संधि का है? निरंतर, दिग्गज, जगदीश, महिष। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, निरंतर। दोस्तों, यहाँ पर जो निरंतर है इसका sandhi viched होगा निह प्लस अंतर, निह प्लस अंतर होगा, विसर्ग का रे बन जाएगा और निरंतर शब्द बनेगा, इसमें विसर्ग संधि होगी। जबकि जगदीश और दिग्गज में व्यंजन संधि होगी और महिष में दीर्घ संधि होगी। तो सही उत्तर विकल्प नंबर एक, निरंतर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, निर्लेप शब्द का sandhi viched होगा निर प्लस लेप, निह प्लस लेप, निर प्लस अलेप, निह प्लस लेप। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, निह प्लस लेप। दोस्तों, यहाँ पर भी निह प्लस लेप की संधि करने पर, निह प्लस लेप की संधि करने पर विसर्ग का रे बन जाएगा और शब्द बनेगा निर्लेप, इसमें विसर्ग संधि होगी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठारह, निष्फल में कौन सी संधि है? विसर्ग, व्यंजन, दीर्घ, यण। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, विसर्ग। दोस्तों, निष्फल में विसर्ग संधि होगी तथा यहाँ पर इसका sandhi viched निह प्लस फल होगा, निह प्लस फल होगा और शब्द बनेगा निष्फल। तो सही उत्तर है दोस्तों विकल्प नंबर एक, विसर्ग संधि। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, बहिरंग शब्द में कौन सी संधि है? व्यंजन संधि, दीर्घ संधि, विसर्ग संधि, गुण संधि। तो बताइए दोस्तों, इस शब्द में कौन सी संधि है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, विसर्ग संधि। दोस्तों, बहिरंग में विसर्ग संधि होगी तथा इसका तथा इसका जो विच्छेद रूप होगा, sandhi viched रूप वो होगा बही, बही प्लस अंग, बही प्लस अंग इसका sandhi viched होगा, विसर्ग का रे बनेगा और बहिरंग शब्द बनेगा।
तो सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, विसर्ग संधि। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस। उससे पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी दोस्तों को इसका फायदा हो सके। चलिए चलते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बीस। मानसिक शब्द बना है मानस प्लस एक, मनस प्लस एक, मानस प्लस एक और मनस प्लस एक। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, मनस प्लस एक। दोस्तों मनस प्लस एक की संधि करने पर मानसिक शब्द बनेगा। यहाँ पर जो मैं मैं में लघु स्वर है ये दीर्घ हो जाएगा, माँ हो जाएगा और शब्द बनेगा मानसिक। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, मनस प्लस एक। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो नए टेस्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।